फिल्म शुरू होती है और रात का खूबसूरत नज़ारा दिखाया जाता है। बाय नाम का एक लड़का जो इस फिल्म का मुख्य पात्र भी है, वह एक लड़की का पीछा करते हुए एक बड़े आकार के दरवाजे पर पहुंचता है। जब वह दरवाजे के विपरीत दिशा में जाता है तो उसे एक सुंदर बगीचा और नदी दिखाई देती है। वह लड़की पहली नज़र में उस नदी में कूद जाती है जिसका बे पीछा कर रहा था और वह उस लड़की को पकड़ना चाहता था, तो वह भी उसके पीछे कूद जाता है। जैसे ही वे नदी के दूसरी ओर तैरते हैं, आकाश से अपनी शक्ति के साथ वहां बिजली गिरती है। बिजली उस लड़की के कंधे को छू गई। इतना ही नहीं, उस जगह की जमीन भी पिघली हुई है और वो जमीन उस लड़की को अपनी तरफ खींच रही थी। बाय की दृष्टि से दफन कर उस लड़की की मृत्यु हो जाती है। यहाँ वही प्रकट होता है जो अब तक देखा गया था। यह सिर्फ बे का डहस्वप्न था, हकीकत नहीं। इस डहस्वप्न को नजरअंदाज करते हुए बाय अपने काम पर पहुंचती है। उसे पता चलता है वहां पहुंचकर क्योंकि उसके साथी को व्यवसाय के पहरेदारों ने पकड़ लिया था। यह उस व्यवसाय का कथन था क्योंकि उसके साथी ने उसकी दुर्लभ वस्तुओं में से एक को चुरा लिया था। वह लड़का कसम खाते हुए सबको अपना विश्वास दिला रहा था कि वह निर्दोष है, लेकिन उस लड़के को नजरअंदाज किया जा रहा था। बाय वहां पहुंच जाती है क्योंकि उस लड़के को सजा मिलने वाली थी और वह व्यापारी से कहता है, मैं उसकी ओर से क्षमा चाहता हूँ, उसे छोड़ दिया। वह व्यापारी से कहता है, तुम जो मांगोगे मैं वह करने को तैयार हूँ। वह व्यवसाय अपने चेहरे के भाव ऐसे बनाता है जैसे उसका कोई कार्य पूरा हो गया हो। उसे अपना काम पूरा करने देना है और उसे अपना काम पूरा करने का अवसर मिला था। वह बाइक के आगे यह शर्त रखता है कि यदि आप मेरे लिए एक दिव्य अस्थि लाएंगे तो मैं आपके मित्र को सुरक्षित और स्वस्थ होने दूंगा। अब बाइक के पास और कोई चारा नहीं था, तो वह बिजनेसमैन से सहमत है, जबकि बाइक यह जानती थी कि यह ऐसा कार्य है जो खतरे से भरा है। वह क्या कर सकता था, उसे यह कार्य पूरा करना था। इसलिए वे आकाशीय हड्डी प्राप्त करने के लिए एक नक्शा खोजने के लिए निकल पड़े और वे एक रहस्यमयी इमारत में पहुंच जाते हैं जहां बाइक का सामना एक लड़की से होता है और वह उसे वहां देखकर चिंतित हो जाता है। ये लड़की थी उस लड़की की नकल जिनके बारे में बाइक सपना देखा करती थी। उस लड़की का नाम शर्ली था। वह उन्हें नक्शा सौंपने के लिए तैयार हो जाती है, लेकिन वह यहाँ एक शर्त रखती है कि वे अपने पूरे साहसिक कार्य में शर्ली को अपने साथ रखेंगे। बाद में उन्हें एक यात्रा पर देखा जाता है। वे एक नाव में नौकायन कर रहे थे और उनके साथ एक रहस्यमय व्यक्ति भी था। वह आदमी ऐसे दिखावा कर रहा था जैसे वह उन्हें और उनकी मंजिल को पहले से जानता हो। वे सभी सही दिशा में जा रहे थे। जब वे धारा के बीच पहुंचे थे तब शर्ली का कंपास काम करना बंद कर देता है और उनकी नाव भी तेजी से कांपने लगती है। बाय और शर्ली ने पता लगाया था कि एक विशाल राक्षस है। वे नाव पर खड़े होकर पानी की सतह पर एक नजर डालने लगते हैं। उन्हें पहली बार में कुछ नहीं दिखता, लेकिन एक विशाल राक्षस अचानक उनकी नाव पर हमला कर देता है।
इससे उनकी नाव टूट गई है। शर्ली पानी में डूबने वाली थी, लेकिन बाई उसकी जान बचा लेती है। बाद में बेई के सभी दोस्त उस राक्षस का सामना करने के लिए वहां एकत्रित हो जाते हैं। बाई यहाँ एक विचार पर प्रहार करता है। वह पाल के कपड़े को मछली के जाल में बदल देता है, तो वह उस राक्षस को इस जाल में बांध सकता है। जैसे ही वह राक्षस उनकी नाव पर कूदता है, बाई उसे अपने बनाए जाल में फंसा लेती है, लेकिन उस राक्षस ने झटके से उस जाल को फाड़ दिया था। अब राक्षस आक्रामक हो गया था। नतीजतन इसने नाव पर अराजकता शुरू कर दी थी। अब ये वहां सभी को अपनी चपेट में लेने वाला था। तभी वह रहस्यमय आदमी प्रकट होता है जो शुरू में उनकी नाव पर देखा गया था। अब वह अपने बिजली के हथियार से राक्षस पर हमला करता है। उस राक्षस को बहुत दर्द हो रहा था। अंत में वह अपनी नाव छोड़कर वहीं से निकल गया। उस शख्स की पहचान उजागर हो गई है। वास्तव में वह व्यक्ति वैज्ञानिक था और यह वैज्ञानिक भी उसी आकाशीय हड्डी की खोज में था जिसके लिए यह ग्रुप निकला था। वैज्ञानिक उनसे कहते हैं, जिस मार्ग से तुम निकल पड़े हो यह रास्ता खतरे से बाहर नहीं है जिस पर आप विचार कर रहे हैं। हर कदम पर है खतरा, और वह राक्षस जिससे तुम अभी लड़े हो, दरअसल इसे यहाँ एक दुष्ट देवी ने रखा था। अब वे सभी इन खतरों से निपटने के लिए खुद को तैयार कर रहे हैं। वे एक पहाड़ पर पहुंचते हैं जहां उन्हें एक मंदिर दिखाई देता है। इस पर नजर रखते हुए वे मंदिर के अंदर कदम रखते हैं। फिर बाई वहां एक बटन खोजता है। इसे दबाते ही उनके सामने एक सुरंग आ गई थी। वह सुरंग उन्हें एक विशाल द्वार तक ले जाती है। बाई उस गेट को मुश्किल से खोलती है। यह एक बर्फ की गुफा थी जहां वे गए थे। यह इतना फिसलन भरा था और उनके लिए वहां खड़ा होना बहुत मुश्किल था। बाय इसे देखती है, अगर वे इसी तरह आगे बढ़ते रहे फिर वे दुर्घटनाग्रस्त होने के बाद जल्द ही मर जाएंगे। सबसे पहले वह अपने चाकू का इस्तेमाल करता है और खुद को मजबूत बनाता है। फिर वह अपने दोस्त शर्ली के जीवन को सुरक्षित करता है। दूसरी ओर बेई के दोस्त भी दुर्घटनाग्रस्त होने वाले थे। अब बाय ऐसा करती है जैसे वह शर्ली को अपने दूसरे दोस्तों पर धकेलता है। इस बीच वे सभी एक सुरंग में गिर गए हैं। अब वे एक नई गुफा में पहुंच चुके थे। बाय खतरे में थी, लेकिन शर्ली उसे एक और गुफा में ले आती है जिससे उसका हुक ट्रैप फेंक दिया जाता है। शर्ली को ऐसा लगता है जैसे कोई उनके आसपास है। फिर यहाँ के अंधेरे में कई आंखें खुल जाती हैं। इतना भयावह नजारा था। दरअसल ये थी उन भेड़ियों की आंखें, और भूखे भेड़िए यहाँ उन पर आक्रमण करने को तैयार थे। इससे पहले वे कोई भी प्रवेश द्वार खोल सकते हैं या वे वहां पहुंच सकते हैं। तभी वहां सभी भेड़िए उन पर हमला कर देते हैं। फिर पूरा समूह मिलकर उन भेड़ियों से लड़ता है। वे अपनी तलवारों की सहायता से भेड़ियों को दूर रख रहे थे।
फिर बाई यहाँ कुछ बत्तियां जलाता है। ये भेड़िए रोशनी से दूर भागते हैं। फिर बेई यहाँ तय करती है कि वह सभी भेड़ियों को बत्तियां जलाते हुए यहाँ दूर रखेगा, जबकि समूह के अन्य सदस्य इसका लाभ उठाएंगे। वे ऊपरी प्रवेश द्वार से बाहर जाने की कोशिश करेंगे। शर्ली यहाँ अपने जहाज के लंगर का उपयोग करती है। वह इससे रस्सी बांधते हुए ऊपरी प्रवेश द्वार से इसे ठीक कर देती है। संलग्न हुक क्षतिग्रस्त है क्योंकि वह उल्टा जाने की कोशिश कर रही थी। शर्ली नीचे गिर गया था, लेकिन सूर्य की किरणें गुफा के ऊपरी छिद्र के टूटने के कारण प्रकट हुई थीं। अब भेड़ियों को श्राप मिला कि वे सूर्य की किरणों में नहीं आ सकते, जैसे सूरज की किरणें उनकी खाल को जला देंगी। नतीजतन वे भेड़िए उनसे कुछ दूरी पर चले जाते हैं, लेकिन वे भेड़िए अभी भी अपने खून के प्यासे थे और वे उनका शिकार करने के लिए अपनी भूख बुझाना चाहते थे। सौभाग्य से उन भेड़ियों को यह मौका नहीं मिलता है। वे सभी सूरज की किरणों का लाभ उठाकर बाहर घूमते हैं, लेकिन बादल तुरंत सूरज को ढक लेते हैं और सूर्यविहीन हो जाता है। अब उस समूह के साथ बाई उस गुफा में फंस गई थी। अब बेई का दोस्त बड़ी मुश्किल से उसे ढककर ऊपर की तरफ लाता है। मुश्किल घड़ी का सामना करने के बाद अब उनमें जरा भी साहस नहीं था, क्योंकि उन्हें आगे और खतरों का सामना करना पड़ सकता है। तो वे सभी दिव्य अस्थि लिए बिना वापस आ जाते हैं। शर्ली अपनी सहेली बेई के घाव पर मरहम पट्टी कर रही थी जब वे शहर वापस आए थे। तभी पता चलता है कि शर्ली की पीठ पर वही निशान बेई की पीठ पर भी था। शर्ली अपने पूरे समूह को इकट्ठा करती है और वह सभी को उस निशान के बारे में बताती है। यह निशान कोई साधारण नहीं, एक अभिशाप था। अब शर्ली यहाँ उस निशान की कहानी बताती है। फिल्म की कहानी फ्लैशबैक में चली जाती है। हमारे पूर्वज एक समय पहले एक रेगिस्तान से गुजर रहे थे और वे गलती से दुष्ट देवी की गुफा में प्रवेश कर गए थे, जहां एक दुष्ट देवी कई वर्षों से विश्राम कर रही थी। उनके प्रवेश से उस दुष्ट देवी ने अपना आपा खो दिया था, इसलिए वह सभी राक्षसों पर हमला करती है। तो इस हमले के कारण उन्हें यह अभिशाप का निशान मिलता है। इसने संकेत दिया कि सभी शापित लोग पचास वर्ष से पहले मर जाएंगे और यह अभिशाप उनके खून की जंजीर में यात्रा करेगा। तो वे सब लोग यह कहानी सुनकर परेशान हो गए थे। वे पूछते हैं, शर्ली, क्या इस अभिशाप को दूर करने का उनका कोई तरीका है? वह बताती है, जिस आकाशीय हड्डी के लिए हम निकले थे वही हड्डी इस निशान को हटा सकती है। अब बेई, जो शर्ली के लिए प्यार विकसित करना शुरू कर दिया था, वह फैसला करता है कि वह शर्ली को इस तरह मरने नहीं दे सकता। वह आकाशीय हड्डी को लेकर किसी भी कीमत पर शर्ली के जीवन को सुरक्षित करेगा। अब उनके ग्रुप के सभी सदस्य इस मामले में उनकी मदद के लिए तैयार थे। अब वे उन्हीं गुफाओं में पहुंचते हैं जहां कई भेड़िए मौजूद थे। वे उस गुफा के बारे में भली भांति जानते थे, इसलिए वे अब पूरी तैयारी के साथ यहां आए थे। इसलिए वे उस गुफा को एक तंत्र के माध्यम से उस तीस मिनट के लिए हल्का करने का प्रबंधन करते हैं। इसलिए हो सकता है कि वे भेड़िए इन तीस मिनट के भीतर उन पर हमला न करें।
और वे तीस मिनट के भीतर अपना रास्ता तय कर सकते हैं। जैसे ही वे उस स्थान को छोड़ सकते हैं, आकाशीय अस्थि प्राप्त कर सकते हैं। यदि वे इसे पूरा करने में असमर्थ रहते हैं तो वे इस गुफा में फंस जाएंगे। वे किसी भी तरह से इस गुफा में प्रवेश करने के बाद दूसरी गुफा का रास्ता बनाते हैं। वह प्रवेश द्वार एक मंदिर के रूप में खुलता है, जो एक प्राचीन मंदिर था लेकिन उन्नत रूप में था। जैसे ही बाइक बत्ती जलाती है, वहां पहुंचती है। चेन रिएक्शन से पूरा मंदिर जगमगा उठा और वे पूरी एकाग्रता के साथ आगे बढ़ रहे थे। फिर बेई का अपना पैर ट्रिगर पर डाल दिया जाता है। बाइक के उस ट्रिगर पर कदम रखने के बाद वह मंदिर तेजी से हिलने लगता है और वे उन पर अजीबोगरीब हथियारों से हमला करते हैं। एक हथियार से तीर चला रहे थे जबकि दूसरे से तलवारें, जिससे ये बड़ी मुश्किल से अपनी रक्षा करते हैं। वे उनसे बच निकले थे तभी उन पर बड़े बड़े पिन गिरने लगे। उन्हें ऐसा लगता है जैसे उन्होंने सभी खतरों को पार कर लिया है। उनके सामने एक मकबरा दिखाई देता है। वही आकाशीय अस्थि उस समाधि पर घूम रही थी जिसकी तलाश के लिए वे यहाँ पहुंचे थे। यहाँ कई बड़े राक्षस उन पर हमला करते हैं। जैसे बाई उस आकाशीय हड्डी को उठाते समय अपने थैले में रखती है, तभी वहां आकर विशालकाय मकड़ियां उन पर हमला कर देती हैं। उनसे बचने के लिए पूरा समूह उनसे लड़ता है। तब बाई का अनुमान है कि सभी जीव आकाशीय हड्डी की रक्षा के लिए प्रयास कर रहे हैं। फिर बाई वहां योजना बनाता है और अपने समूह के सदस्यों को वहां से जाने के लिए कहता है और वह स्वयं उनके बीच मकड़ियों का भोजन बन जाता है, क्योंकि उसके पास आकाशीय हड्डी थी। अब समूह ऊपर की ओर स्थित गुफा में चला जाता है। अब शर्ली अपने दोस्त को सुरक्षित करने के लिए यहीं रुकी थी। वह उन पर हमला करती है, तीर चलाती है। तब बाइक को भी उल्टा जाने का मौका मिला था। जैसे जैसे वे ऊपर की ओर बढ़ रहे हैं, वे मकड़ियां अपने वेब का उपयोग करके शर्ली को नीचे खींचती हैं। इसके बाद शर्ली सोच रही थी कि यहीं उसकी जिंदगी खत्म हो जाएगी, लेकिन शर्ली को ऐसे छोड़कर बाई कैसे जा सकती थी। वह तुरंत वहां आकर शर्ली को बचाता है, लेकिन वह भी वहीं फंसा हुआ है। वे दोनों मिलकर उन मकड़ियों से लड़ रहे हैं। फिर पूरा समूह उन्हें सुरक्षित करने के लिए आता है। उस वैज्ञानिक ने वहां पहुंचते ही इन मकड़ियों पर हमला कर दिया था। नतीजतन सभी राक्षस उनसे दूर चले जाते हैं। तब उन्हें मौका मिलता है क्योंकि वे किसी बड़ी चीज के पीछे खुद को छुपा सकते हैं। साइंटिस्ट बाहर था और वह भी तमाम मकड़ियों से लड़ रहा था। वह अपनी बोतल से उन पर गैस का छिड़काव भी कर रहा था। ऐसा करने के बाद वह वैज्ञानिक वापस आ जाता है। उसी समय बाई अपने जले हुए पत्र को फेंकते हुए उस स्थान पर आग लगा देती है। जैसा कि पहले देखा गया था कि पूरा मंदिर प्रकाश से जगमगा उठा था। इसने उल्लेख किया कि चेन रिएक्शन बनाया जा रहा था। अब थोड़ा सा प्रज्वलित करते हुए पूरा मंदिर फट जाता है। विस्फोट से पूरा मंदिर जल गया था। अब ऑक्सीजन का स्तर भी अब खत्म हो रहा था, जिसका मतलब था कि सभी फंसे हुए लोगों की मौत हो जाएगी।
जब इन लोगों को पता चलेगा कि वे अब नहीं बचेंगे, तब वे सब वहां एक दूसरे से हाथ बांधते हैं, जैसा कि वे एकता दिखा रहे हैं। जैसे ही वे ऐसा करते हैं तो शर्ली का कंपास फिर से काम करना बंद कर देता है। यह देख सभी लोग अचंभित रह गए, क्योंकि नदी राक्षस ने उन पर हमला किया था जब शर्ली के कंपास ने पहले काम करना बंद कर दिया था। तब वे जानते हैं यह मंदिर बिल्कुल नदी के बीच में था और नदी राक्षस भी उनके चारों ओर है और उनकी समझ के अनुसार भी ऐसा ही है। वह राक्षस बिल्कुल उनके पास था और वह बार बार मंदिर की दीवार से टकरा रहा था। यही कारण है कि मंदिर की दीवार ढह गई है और मंदिर में बहुत पानी भर गया था। अब नदी का राक्षस भी उन्हें वहीं मारने आया था। वे तैरते हुए मंदिर से भागने की कोशिश कर रहे थे। आखिर में बाई आ ही गई थी। उसने नोटिस किया, पीछे मुड़कर उसे लगता है कि नदी का राक्षस उसे अपनी चपेट में ले लेगा। यहाँ बेई की किस्मत अच्छी थी क्योंकि उस राक्षस पर एक बड़ा पत्थर गिरा था और वह राक्षस उस मंदिर में बंधा हुआ है। अंत में वे अब पानी की सतह पर आ गए थे। इसका मतलब है कि बाइक का पूरा समूह अपने मिशन में सफल हो गया था। सभी अपने घर लौटने के लिए ट्रेन में सफर कर रहे थे। फिर शर्ली बे को संतुष्ट करती है कि वह उसे बार बार बचाता है। तब बाई सभी से कहती है, वह श्राप जो उस दुष्ट देवी ने लोगों को दिया था, हम इस दिव्य हड्डी से सारे श्राप तोड़ देंगे। बे की पूरी टीम उनसे सहमत है। इसी सीन पर फिल्म पूरी होती है।